नमस्कार दोस्तों, मैं बाबूराम पटेल आप सबका अपने YouTube channel biology zone में आज एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम practice set लेकर के उपस्थित हैं। आप कह सकते हैं कि मेगा टेस्ट है, बिल्कुल 50 प्रश्नों की हमारी यह सीरीज है जो कि Ecology पर आधारित है। ठीक है, आज इन प्रश्नों को देख लिया जाए। ठीक है, कौन से ऐसे प्रश्न हैं और आपकी तैयारी कितनी हो चुकी है, आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत मददगार ये प्रश्न है। तो पहला प्रश्न कह रहा है, एक परितंत्र में अजैव घटक है, अजैव घटक है, abiotic component in an ecosystem is, एक बायोटिक कंपोनेंट कौन है, अजैव घटक कौन है। देखिए जैविक घटक होता है एक और एक अजैविक घटक होता है। जो जैविक घटक होता है आप समझ रहे हैं वो जीवों से संबंधित, जो अजैविक घटक होता है वो निर्जीव से संबंधित है। तो कह रहा है कि इसका उत्तर क्या होगा, जल होगा कि डेफनिया होगा कि जीवाणु होगा, क्लोरेला। तो आप जान रहे हैं डेफनिया, क्लोरेला और जीवाणु ये सभी जीव हैं, जबकि जल क्या है, ये अज-, अजैविक घटक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, इसका राइट आंसर है ए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो है, क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो कह रहा है कि पारिस्थितिकी तंत्र का महत्व है, पारिस्थितिकी तंत्र का महत्व क्या है। कह रहा है कुछ तत्वों एवं गैसों का चक्रीकरण में, ऊर्जा का प्रवाह में, उपर्युक्त दोनों में, उपर्युक्त में से कोई नहीं। The importance of ecosystem is in cyclic of, uh, some element and gases, flow of energy, both none. तो इसका सही उत्तर क्या होगा, पारिस्थितिकी तंत्र का महत्व किसमें है, दोनों में है भाई, दोनों में। ठीक है, कुछ तत्वों एवं गैसों का चक्रीकरण में और ऊर्जा के प्रवाह में, दोनों में। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया, इसका सही उत्तर हो गया C is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है कि जैव भू रासायनिक चक्र किसके चक्रण को प्रदर्शित करता है। जैव भू रासायनिक biogeochemical cycle refers to the cycling of, जैव भू रासायनिक चक्र किसके चक्रण को प्रदर्शित करता है। कह रहा पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा के प्रवाह को, पारिस्थितिकी तंत्र में पोषक पदार्थों के प्रवाह को, जल को और पौधों और जंतुओं के बीच गैसों का। ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर है बी, पारिस्थितिकी तंत्र में पोषक पदार्थों का प्रवाह। ठीक है, अर्थात न्यूट्रिएंट इन द ecosystem, तो B is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है, चार नंबर देखते हैं। कह रहा है निम्न में से कौन सबसे ज्यादा विषाक्त है, निम्न में से कौन सबसे ज्यादा विषाक्त है। कह रहा है कार्बन है कि कार्बन मोनोऑक्साइड है कि कार्बन डाइऑक्साइड है कि सल्फर डाइऑक्साइड है। सबसे विषैली, सबसे जहरीली जो गैस होती है हम आपको बता दें वो क्या होता है मेरे दोस्त, कार्बन मोनोऑक्साइड होता है। Which one of is the most toxic, तो इसका सही उत्तर क्या है, इसका सही उत्तर है बी, कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच क्या कह रहा है, कह रहा है पीड़कनाशी एवं रासायनिक उर्वरक की अत्यधिक मात्रा के प्रयोग से मुख्यतः होता है। पीड़कनाशी, ठीक है, एवं रासायनिक उर्वरक की अत्यधिक मात्रा का प्रयोग अगर हो गया तब क्या होगा। कह रहा वायु प्रदूषण होगा, तापीय प्रदूषण होगा, मृदा प्रदूषण की विकिरण प्रदूषण। Excess amount of pesticide and chemical fertilization mainly cause air pollution, thermal pollution, soil pollution, radiation pollution. तो इसका सही उत्तर क्या है, इसका सही उत्तर सॉइल पोल्यूशन, मृदा प्रदूषण हो जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छह क्या कह रहा है, इसको देखते हैं। कह रहा है डीडीटी एक है, डीडीटी क्या है, डाइक्लोरोडाइफेनिल ट्राइक्लोरोइथेन। कह रहा है क्या है, कह रहा है एंटीबायोटिक है, जैव निम्नीकरण प्रदूषक है, अजैव निम्नीकरण प्रदूषक है कि इनमें से कोई नहीं। DDT is an abiotic biodegradable pollutant, non biodegradable pollutant, none of these. तो इसका सही उत्तर क्या है, इसका सही उत्तर है सी, नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट, अर्थात ये जो है विघटित नहीं होता है। ठीक है, चलिए अगला क्या है, क्वेश्चन नंबर सात की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सात क्या कह रहा है उसको देखते हैं। कह रहा है कई देशों में डीडीटी के प्रयोग पर प्रतिबंध है, क्योंकि क्यों प्रतिबंध है कई देशों में डीडीटी की? कह रहा है यह पानी में अधिक घुलनशील होता है, यह घास चरने वाले स्तनधारियों में अधिक विषाक्त होता है, यह वातावरण में ज़्यादा देर तक टिका रहता है, यह नाशक जीवों पर कम घातक प्रभाव डालता है। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है सी, यह वातावरण में ज़्यादा देर तक टिका रहता है। यह वातावरण में ज़्यादा देर तक क्या करता है? यह टिका रहता है। ठीक है, high degree of persistence in the environment, C is the right answer. Question number आठ क्या कह रहा है उसको देखिए। कह रहा है जीवों द्वारा अपघटित होने वाला प्रदूषण है। जीवों द्वारा कौन सा प्रदूषण अपघटित हो जाता है? कह रहा है प्लास्टिक, तो जीवों द्वारा अपघटित होगा नहीं। कह रहा है एस्बेस्टास नहीं। कह रहा है पारा नहीं। तो सीवेज कह रहा है जी बिल्कुल वही मल मूत्र जो होता है बिल्कुल छोटे छोटे जीवों द्वारा क्या हो जाता है, अपघटित हो जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या है? सी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि कीटभक्षी पौधे हैं। कीटभक्षी पौधे क्या है? इंसेक्टिवोरस प्लांट आर लाइक. कह रहा है जंतु जैसे कि उत्पादक की आदमखोर, हरामखोर नहीं लिख दिया, ये कहिए आदमखोर लिखा है। कह रहा उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या है? कीटभक्षी पौधे, पौधे तो है ही हैं, पौधे हैं, हरे भी होते हैं तो ये उत्पादक भी होते हैं। ठीक है, क्या होते हैं? उत्पादक भी होते हैं। इसका सही उत्तर क्या है? B is the right answer. Question number दस की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है कौन सा पादप समूह नाइट्रोजन की कमी वाली भूमि में उगता है? कौन सा पादप समूह नाइट्रोजन की कमी वाली भूमि में उगता है? कह रहा कीटभक्षी पौधे, ब्रायोफाइट्स, लाइकेन, अनावृतबीजी। Which group of plants can grow in nitrogen deficient soil? ठीक है, इंसेक्टिवोरस प्लांट, ब्रायोफाइट, लाइकेन, जिम्नोस्पर्म। इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ए, इंसेक्टिवोरस प्लांट, अर्थात कीटभक्षी पौधे उगते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है? कह रहा है कौन से गुण एक पादप समूह में पाए जाते हैं? कौन से गुण पादप समूह में पाए जाते हैं? कह रहा जाति विविधता पाई जाती है, आत्मनिर्भरता होती है, प्रमुखता होती है, उपर्युक्त सभी। What are the characteristic of plant community? Specific diversity, self sufficiency, dominance, all of the above. तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है डी। ठीक है, उपर्युक्त सभी। कौन से गुण एक पादप समूह में, सभी पादप समूह में पाए जाते हैं, आत्मनिर्भरता, जाति विविधता और प्रमुखता सभी पाए जाते हैं। तो इसका सही डी सही उत्तर है। चलिए अगला बारह नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है where is the head office of botanical survey of India? ठीक है, कह रहा है बीएसआई की हेड ऑफिस कहाँ है? ठीक है, इसकी हेड ऑफिस कहाँ है, मुख्यालय कहाँ है BSI botanical survey of India का कहाँ स्थित है? कह रहा है देहरादून में कि मुंबई में कि कोलकाता में कि न्यू दिल्ली में। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है कोलकाता में है। कहाँ है? कोलकाता में है बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? तेरह नंबर का कह रहा है, देखिए गंगा नदी में प्रदूषण बढ़ने का मुख्य कारण निम्नलिखित का इसमें छोड़ा जाना है। मतलब गंगा प्रदूषण क्यों बढ़ता है, किसके छोड़े जाने से गंगा प्रदूषण ज़्यादा बढ़ता है? कह रहा नगर नगर पालिका में औद्योगिक वाहित मल के छोड़े जाने से कि नाभिकीय अपशिष्ट के कारण कि वनीय अपशिष्ट के कारण, उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? इसका राइट आंसर है जी बिल्कुल नगर पालिका एवं औद्योगिक वाहित मल के छोड़े जाने से। ठीक है, अर्थात मनी म्यूनिसिपल एंड इंडस्ट्रियल सीवेज, ठीक है। तो A is the right answer, A is the right answer. अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए कह रहा है कि ब्लू बेबी सिंड्रोम किस अशुद्ध जल से होती है, ठीक है। Blue baby syndrome caused by impure water of, कह रहा है आर्सेनिक से कि कैडमियम से कि नाइट्रेट से, तो मरकरी से। Blue baby syndrome caused by impure water of arsenic, cadmium, nitrate, mercury. तो इसका सही, सही उत्तर क्या है, इसका सही उत्तर है नाइट्रेट, ठीक है, C is the right answer. अगला क्या कह रहा है, पंद्रह नंबर कह रहा है किस पौधे को रोलिंग जीरोफाइट कहा जाता है, which plant is refer to a rolling xerophyte, कह रहा है नीरियम को कि साइकस को, कैजुराइना को, सैक्रम को। तो इसमें से सही उत्तर क्या है, इसका राइट आंसर है सैक्रम को कहा जाता है। किसको कहा जाता है, सैक्रम को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन सिक्सटीन नंबर का कह रहा है कि सकरे वातरंध्र निम्न में से किन पौधों में पाए जाते हैं, सनकिन स्टोमेटा किसमें पाए जाते हैं, ठीक है, sunken stomata are found in, कह रहा है हाइड्रोफाइट्स, जीरोफाइट्स, हेलोफाइट्स कि नन ऑफ दीज, ठीक है, किसमें पाया जाता है, सनकी, सनकी नहीं सनकिन स्टोमेटा, धंसे प्रकार के स्टोमेटा किसमें पाए जाते हैं, तो इसका राइट आंसर है बी, जीरोफाइट्स में पाए जाते हैं, किसमें, मरुद्भिद में, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सत्रह नंबर कह रहा है कि निम्न में से कौन मरुद्भिद है, निम्न में से कौन मरुद्भिद है, कह रहा है मार्सिलिया है कि जोला है कि सल्विनिया है कि इक्विसीटम है, which one is xerophyte, Marsilea, Azolla, Salvinia, Equisetum. तो इसका सही देखिए सभी तो टेरिडोफाइट हैं, लेकिन इसमें सॉरी इसमें मरुद्भिद कौन है, जीरोफाइट कौन है, इक्विसीटम है। तो D is the right answer, D is the right answer मेरे दोस्त, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अठारह नंबर उसको देखते हैं। कह रहा है कि निम्न में से कौन से कारक मृदा के उत्पादन में सहायक होते हैं, कौन से कारक मृदा के उत्पादन में सहायक होते हैं, क्या जलवायु, जीवमंडल, जनक सामग्री, उपर्युक्त में से कोई नहीं। Factor affecting soil formation are climate, biosphere, parental material, all of the above. तो इसका सही उत्तर क्या है, इसका सही उत्तर है ऑल ऑफ द एबव, उपर्युक्त सभी, ठीक है, उपर्युक्त सभी। अगला 19 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, उसको देखती है, कह रहा है जलकुंभी इकॉर्निया एक क्या है, जलोद्भिद पौधा है कि मरुद्भिद है कि बालूद बालूकोद्भिद है कि लवण मृदोद्भिद है। तो देखिए थोड़ा सा दोस्तों हंसिएगा नहीं, जुकाम हुआ मुझे बहुत तगड़ी से, समझ रहे हैं। कह रहा है इकॉर्निया इज हाइड्रोफाइट्स, जीरोफाइट्स और सैमोफाइटिक प्लांट की हेलोफाइटिक प्लांट। इसका सही उत्तर क्या है, इसका सही उत्तर है हाइड्रोफाइटिक प्लांट, जलोद्भिद है। भाई जलकुंभी जो होता है पनसुखवा पनी में तैरेगा, देखिए कि खोपड़िया में तैरेगा। अब यहाँ कह रहा है बीस में, कह रहा है क्लाइमेक्स समुदाय, क्लाइमेक्स कम्युनिटी वह है जो कैसा होता है, स्थायी होता है कि अस्थायी होता है कि दोनों होता है कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा, इसका स्थायी जो इसका जो सही उत्तर है वह क्लाइमेक्स कम्युनिटी कैसा होता है, स्थायी होता है, स्टेबल होता है, ठीक है, A is the right answer. अगला 21 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है वहन क्षमता क्या है, वहन क्षमता क्या है, कह रहा है व्यक्तियों की वह न्यूनतम संख्या जो एक विशेष पर्यावरण में जीवन यापन कर सके, व्यक्तियों की वह अधिकतम संख्या जो एक विशेष पर्यावरण में जीवन यापन, जी बिल्कुल, व्यक्तियों की वह अधिकतम संख्या वहन क्षमता है, व्यक्तियों की वह अधिकतम संख्या जो एक विशेष पर्यावरण में जीवन यापन कर सके। तो इक्कीस नंबर का कौन सा सही उत्तर है, बी। चलिए अगला देखते हैं। कह रहा है कि पौधों में ऐसा अनुक्रम जो लवणीय स्थिति में शुरू होता है उसको क्या कहते हैं, पौधों में ऐसा अनुक्रम जो लवणीय स्थिति में शुरू होता है उसको क्या कहते हैं। कह रहा है कि हाइड्रो सीरी कहते हैं कि ज़ीरो सीरी कहते हैं कि हेलो सीरी कहते हैं, उपर्युक्त में से कोई नहीं। बताइए, हाइड्रोसेयर, जीरो सेयर और हेलोसेयर, नन ऑफ दीज. ठीक है, plant succession which start from saline condition is termed as. तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है हेलोसियर। ठीक है, हेलोसियर कहते हैं, लवण क्रमक कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखे हैं अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन भारत की जैव विविधता का एक तप्त स्थल है? निम्नलिखित में से कौन भारत की एक जैव विविधता का हॉट स्पॉट है? हॉट स्पॉट कह रहा है पश्चिमी घाट है कि गंगा मैदान है कि इंडस मैदान है कि मध्य भारत है? तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर पश्चिमी घाट है। क्या है? पश्चिमी घाट, वेस्टर्न घाट है। ठीक है, हॉट स्पॉट जैव विविधता का हॉट स्पॉट कौन है? पश्चिमी घाट है। अगला प्रश्न देखिए 24 नंबर का कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से देश में सबसे अधिक जैव विविधता पाई जाती है? निम्नलिखित में से कौन से देश में सबसे अधिक जैव विविधता पाई जाती है? कह रहा है कि ब्राजील में पाई जाती है कि दक्षिण अफ्रीका में कि रूस में कि भारत में। Which of the following countries has a highest biodiversity? Brazil, South Africa, Russia, India. ठीक है, अब इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा भाई? इसका सही उत्तर है ब्राजील। ठीक है, निम्न किसमें सबसे अधिक जैव विविधता पाई जाती है? ब्राजील में पाई जाती है। इसका सही उत्तर क्या है? Is the right answer Brazil. चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है उसको देखते हैं। कह रहा है कि मृदा में उपस्थित सूक्ष्म जीवियों द्वारा अमोनिया का नाइट्राइट और फिर नाइट्रेट में बदलने को क्या कहते हैं? अमोनिया का नाइट्राइट और फिर नाइट्रेट में बदलने को क्या कहते हैं? कह रहा है नाइट्रिफिकेशन कहते हैं कि अमोनिफिकेशन कि नाइट्रेट रिडक्शन के उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या है मेरे दोस्त? इसका सही उत्तर है नाइट्रिफिकेशन कहते हैं। ठीक है, अमोनिया का नाइट्राइट में और फिर नाइट्रेट में बदलना नाइट्रिफिकेशन कहलाता है। Nitrification A is the right answer. अगला देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि दारू जाइलम का बहुत कम विकास निम्न पौधों में होता है। किस पौधों में सबसे कम जाइलम विकास होता है? कह रहा है मरुस्थली में कि जलस्थली में, लवणोद्भिद निमग्न। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो राइट आंसर है का डी। ठीक है, सबमर्ज हाइड्रोफाइट्स, सबमर्ज हाइड्रोफाइट निमग्न जलोद्भिद। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसकी तरफ भी हम बढ़ लेते हैं। कह रहा है कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई? कह रहा है कि 1973 में, 1975 में, 1978 में, 1990 में। कब हुई बताइए? इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है 1973 में। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत 1973 में हुई। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यान में से किसमें भारतीय गैंडे को सुरक्षित किया गया है? भारतीय गैंडा को किसमें रखा गया? कह रहा है राष्ट्र कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, मानस सेंचुरी, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, in which of the following national park Indian rhino is conserved. इसका सही उत्तर क्या है भाई? इसका सही उत्तर है काजीरंगा नेशनल पार्क में। ठीक है, काजीरंगा नेशनल पार्क में जो है गैंडे को सुरक्षित किया गया है। ठीक है, चलिए अगला है, अगला प्रश्न क्या कर रहा है, 29 नंबर का कह रहा है कि first national park in the world is, first national park in the world यानी विश्व में सबसे पहला नेशनल पार्क कौन था? कह रहा है Yellowstone national park, Corbett national park, Gir national park की दधी डाचिंगम नेशनल पार्क, ऐसा नाम आ जाता है भाई, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है? A, A is the right answer. चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगले प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि फील्ड कैपेसिटी वह क्षमता है जो मृदा रख सकती है। कह रहा है गुरुत्वीय जल रख सकती, केशकीय जल की आर्द्रता जल, केशकी तथा आर्द्रता जल। तो इसका सही उत्तर क्या है मेरे दोस्त? इसका सही उत्तर है केशकी तथा आर्द्रता जल है, ठीक है। अगर आप लोग इंग्लिश भी देखना चाहते हैं तो इंग्लिश भी मैंने रख दिया इसीलिए। चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, इकतीस नंबर कह रहा है कि इडेफिक कारक का संबंध है, इडेफिक कारक का संबंध किससे है ऐसा कह रहा है, ठीक है। कह रहा है मृदा से है कि मानव से है कि जंतुओं से है कि सूर्य के प्रकाश से है इडेफिक कारक का संबंध। तो इसका संबंध है इडेफिक कारक का मृदा से, सॉइल से है। किससे है? सॉइल से, ठीक है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है उसको देखिए, कह रहा है कि एक आवास, एक अवसादी जीव भू जीव भू रासायनिक चक्र होता है, एक अवसादी जीव भू रासायनिक चक्र होता है। कह रहा है कार्बन चक्र होता है कि हाइड्रोजन चक्र, नाइट्रोजन चक्र कि गंधक चक्र, कौन होता है? Sedimentary type of bio geochemical cycle is, ठीक है। अब इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर है सल्फर चक्र है, गंधक चक्र है, ठीक है, गंधक चक्र। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अगला प्रश्न कह रहा है निम्न में से कौन से राष्ट्रीय उद्यानों में बब्बर शेर का संरक्षण होता है? बब्बर शेर कह रहा है दुधवा, काजीरंगा, कार्बेट, गिर, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका गी से गुजरात, गी से गिर, गी से गु से गुजरात, ठीक है। गुजरात में गिर है और यहीं पर किसका संरक्षण होता है? बब्बर शेर का होता है, ठीक है। तो D is the right answer, ठीक है, बब्बर शेर वाला। चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। चौंतीस नंबर कह रहा है कस्तूरी हिरण परियोजना उन्नीस सौ चौहत्तर में यहाँ प्रारंभ की गई थी। कस्तूरी हिरण परियोजना उन्नीस सौ चौहत्तर में कहाँ प्रारंभ की गई थी? कह रहा है कि डाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में, केदारनाथ राष्ट्रीय उद्यान में, कार्बेट राष्ट्रीय पार्क में कि पाइन वैली राष्ट्रीय पार्क में। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है केदारनाथ राष्ट्रीय पार्क में, ठीक है, केदारनाथ राष्ट्रीय पार्क में। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, देखिए अगला प्रश्न कह रहा है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है ऐसा पूछ रहा है। कह रहा है कि असम में कि राजस्थान में, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो ये कहाँ कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है, ठीक है, मध्य प्रदेश में। अगला देखिए छत्तीस नंबर कह रहा है वायुमंडलीय वायु में, वायुमंडलीय वायु में सीओ टू की सांद्रता कितनी होती है? कार्बन डाइऑक्साइड की प्रतिशतता पूछ रहा है वायुमंडल में। कह रहा है छः दशमलव छः दस इतना तो होता नहीं, तीन दशमलव इतना होता नहीं है। कह रहा है जीरो दशमलव जीरो तीन चार, जीरो दशमलव तीन चार, तो जीरो दशमलव जीरो तीन चार परसेंट होती है, ठीक है। तो C is the right answer, छत्तीस का सी। चलिए अगला क्या कह रहा है, अगले को देखिए। कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा बहुत खतरनाक रेडियोधर्मी प्रदूषक पदार्थ है? कह रहा है फास्फोरस बत्तीस, सल्फर पैंतीस, स्ट्रांसियम नब्बे, कैल्शियम चालीस। इसमें सबसे खतरनाक रेडियोधर्मी प्रदूषक कौन है? ठीक है, ये बताना है। इसमें सबसे खतरनाक है स्ट्रॉन्शियम नब्बे। कौन है? स्ट्रॉन्शियम नब्बे है सबसे ज़्यादा खतरनाक। अगला प्रश्न देखिए, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
कह रहा है कि निम्न में कौन सा तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में नहीं होता है? निम्न में कौन सा तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में नहीं होता है? कह रहा है लिटोरल क्षेत्र, लिम्नेटिक क्षेत्र की प्रोफंडल जोन की एप्साइल, ठीक है, एबाइसल क्षेत्र। इसका सही उत्तर क्या है? ठीक है, इसके, इसको बताइए जरा, इसका सही उत्तर क्या होगा भाई? इसका सही उत्तर है एबाइसल क्षेत्र, एबाइसल क्षेत्र, ठीक है। देखिए निम्न में कौन सा तालाब के परितंत्र क्षेत्र में नहीं होता है? एबाइसल जोन नहीं होता है, ठीक है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है उसको देखिए, कह रहा है निम्न में कौन सी वनस्पति सबसे अधिक संकट आपन्न में है? सबसे अधिक, सबसे ज़्यादा संकट में कौन है? क्या अधिपाप, अधिपाप पादप है, मैंग्रोव है, समुद्रभिद है, ये सभी। Epiphytes, mangrove, mesophytes, all of these. इसका राइट आंसर है mangrove, B is the right answer. अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है उसको भी देखिए, कह रहा है लाल आंकड़े संबंधी पुस्तकें संकलित की जाती हैं। लाल आंकड़े संबंधी रेड डाटा बुक वाले, समझ रहे हैं, रेड डाटा बुक का कलेक्शन किसमें, किसके द्वारा होती है? कह रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ द्वारा, कि आई यू सी एन द्वारा, बी एन एच एस द्वारा, डब्ल्यू पी एस आई द्वारा, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या है? आई यू सी एन द्वारा, ठीक है, आई यू सी एन द्वारा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? बायोगैस उत्पादित की जाती है। बायोगैस किसके द्वारा उत्पादित की जाती है? कह रहा है यू बैक्टीरिया द्वारा, आर्की बैक्टीरिया द्वारा, माइकोप्लाज्मा द्वारा, साइनो बैक्टीरिया द्वारा। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है आर्की बैक्टीरिया द्वारा। किसके द्वारा? आर्की बैक्टीरिया द्वारा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? कह रहा है वन अनुसंधान संस्थान स्थित है। वन अनुसंधान forest research institute F R I, forest research institute कहाँ उपस्थित है? ठीक है, ऐसा कह रहा है, ये है देहरादून में, ठीक है, C is the right answer, Dehradun. अगला प्रश्न देखिए 43 कह रहा है जीव विज्ञान संबंधी आवर्धन उल्लेख करता है, बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन रिफर टू। ये प्रश्न बहुत बार आया है, बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन रिफर्स टू, ठीक है। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा भाई? इसका राइट आंसर क्या रहा है? Concentration of insecticide in animal, concentration of organophosphate in plants, photography in the laboratory, increase in number of animal and plant in ecosystem, ठीक है। देखिए इसका राइट आंसर क्या है भाई? 43 नंबर, इसका राइट आंसर है ए, जानवरों में कीटनाशी का सांद्रण, ठीक है। 44 नंबर कह रहा है निम्न में कौन सा पौधा सी ओ टू तथा एन ओ टू अवशोषित करने में सक्षम है? कौन सा पौधा सी ओ टू तथा एन ओ टू को अवशोषित करने में सक्षम है? कह रहा है Robinia pseudo acacia, Phaseolus vulgaris, Daucus carota और कोलियस इंडिका, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है भाई कौन है? फेसियोलस वुल्गेरिया, ठीक है, फेसियोलस वुल्गेरिया है जो सी ओ टू और एन ओ टू को क्या कर सकती है? अवशोषित करने में समर्थ होती है, ठीक है।
अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अगला प्रश्न कह रहा है, निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग दो समीप के वनस्पति क्षेत्रों के मिलने की जगह के लिए प्रयोग किया जाता है? कह रहा है इकोटाइप, इकोफेन, इकॉइड की इकोटोन। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है इकोटोन। ठीक है, क्या है? Ecotone is the right answer. अगला देखिए, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अगला कह रहा है ऐसा आवास जो इसमें रहने वाली जातियों के साथ यथा तथा संतुलन में है क्या कहलाता है? कह रहा है बायोस्फीयर कहलाता है, बायोम की निक कहलाता है, निकेत की क्षेत्र क्या कहलाता है? इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है निक कहलाता है, नीचे। समझ रहे हैं, ऐसा आवास जो इसमें रहने वाली जातियों के साथ यथा एवं संतुलन में है उसे क्या कहते हैं? नीचे। ठीक है, अगला अगला प्रश्न देखिए, कह रहा है कि भारत तथा पाकिस्तान किस प्राणी भौगोलिक परिमंडल में आते हैं? भारत तथा पाकिस्तान किस प्राणी भौगोलिक मंडल में आते हैं? कह रहा है ओरिएंटल में, कि नियोट्रॉपिकल में, कि नियारेक्टिक में, कि इथियोपियन में। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर इसका क्या है? ओरिएंटल में आते हैं। किसमें आते हैं? ओरिएंटल में आते हैं। अगला देखिए, अगला 48 नंबर कह रहा है तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल त्रासदी का कारण था। जो भोपाल त्रासदी दुर्घटना हुई थी तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को, उसमें बहुत लोग मारे थे भाई। यूनियन कार्बाइड जो फैक्ट्री थी, समझ रहे हैं, उसमें तो कह रहा है मिथाइल आइसोसाइनेट के कारण कि एसओ टू के कारण कि सीओ कार्बन मोनोऑक्साइड के कारण, अमोनिया के कारण। इसका राइट आंसर है मिथाइल आइसोसाइनेट के कारण, एम आई सी के कारण हुआ था भोपाल त्रासदी दुर्घटना। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यह भी प्रश्न है। ठीक है, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? कह रहा है कि आ, कितने की ध्वनि ध्वनि प्रदूषण की श्रेणी में आती है? कितना से ऊपर ध्वनि हो कि ध्वनि प्रदूषण की श्रेणी में आती है, ऐसा कह रहा है। कह रहा है तीस डेसिबल से ऊपर कि अस्सी डेसिबल से ऊपर कि सौ अस्सी, भैया अस्सी डेसिबल से ऊपर अगर आती है तो ध्वनि प्रदूषण में आती है। इसका आंसर हो गया B, B is the right answer. अगला देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि हरित गुलूबंद परियोजना, हरित गुलूबंद परियोजना को किस प्रकार के प्रदूषण की रोकथाम के लिए लागू किया गया था? कह रहा है वायु प्रदूषण, भाई ग्रीन मफलर, समझ रहे हैं, ग्रीन मफलर, हरित गुलूबंद, ग्रीन मफलर इसको कहते हैं इंग्लिश में। कह रहा है वायु प्रदूषण के लिए, जल प्रदूषण के लिए, ध्वनि प्रदूषण के लिए, रेडियो धर्मी प्रदूषण के लिए, किसके लिए green muffler scheme has been introduced to control air pollution, water pollution, sound pollution, radioactive pollution. इसका सही उत्तर क्या है? साउंड पोल्यूशन। ठीक है, C is the right answer. तो दोस्त आपको यह practice set कैसा लगा इस तरीके से, क्योंकि मैंने व्याख्यात्मक नहीं लेकर, हम नहीं लेके आए थे, क्योंकि इसको बिल्कुल क्वेश्चन को आपको दिखाना था, रिपीट करना था और आपका यह मेगा टेस्ट था। तो चलिए दोस्त आज के हमारे इस लेक्चर में बस यहीं तक, फिर मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के साथ। Okay, thank you.